मोबाइल से pan card बनाने के लिए दोस्तों हमें इस वेबसाइट पर आ जाना होगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इस वेबसाइट में आने के बाद दोस्तों यहाँ नीचे की ओर आ जाना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा इंस्टेंट ई पेन का। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको नीचे की ओर आ जाना है। नीचे यहाँ पर गेट ए न्यू पेन का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर आपको करना है क्लिक। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर हमारा pan card बनाने का प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले हमें अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ फिल करना होगा। यहाँ नीचे इस बॉक्स में हमें 12 डिजिट का अपना आधार कार्ड नंबर जो है फिल कर देना होगा। चलिए मैं इसे फिल कर देता हूँ। उसके बाद इस बॉक्स को क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर हमें अपना ओटीपी वेरिफिकेशन कराना होगा। यहाँ पर हम नीचे चले आएंगे। नीचे की ओर आपको टर्म एंड कंडीशन दिए हुए हैं। यहाँ पर हम सबसे नीचे आ जाएंगे और इस बॉक्स पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। ये थोड़ा समय लेगा और उसके बाद एक ओटीपी हमारे आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पर भेज दी जाएगी, उसे यहाँ फिल कर देना होगा हमें। तो चलिए मैं कर लेता हूँ उसे फिल। ओटीपी को डालने के बाद दोस्तों इस बॉक्स पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। ये लोडिंग लेगा, एक नया पेज ओपन होगा। ओटीपी वेरीफाई करते ही दोस्तों हमारी जो पर्सनल डिटेल है वो अपने आप ही यहाँ पर शो करने लगेगी। यहाँ पर हमें अपने डिटेल्स को मिलाते हुए सबसे नीचे आ जाना और I accept के बॉक्स को क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद एक मैसेज शो होगा जिसे हमें कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही दोस्तों हमारा pan card जो है बनने के लिए अंडर प्रोसेस पर चला जाएगा। साथ ही हमें स्क्रीन पर एक नंबर शो करेगा जिसकी सहायता से हम अपना pan card डाउनलोड कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगली वीडियो में हम जानेंगे कि अपना बना हुआ पैन कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं।